कि एक बात के लिए मैं सचदेवा भीया को धन्दवाद देना चाहूंगे कि वास्तों में हम लोगों को लग रहा था कि सुबह कैसे होएगी क्योंकि मेरा स्वास्ता खराब है और आपने बढ़िया गाया है पांच से साड़ इच्छे बजा दिये इस बात के लिए बहुत धवाद है तमाम बाते सचदेवा भीया ने कहीं है कि बहन जी आएंगी मेरा जवाब उनको अच्छा नहीं लगेगा बहुत जानकार हो गए है क्योंकि हमारे आत्मा की बात पहले ही पता है बहन जी आएंगे इनको अच्छा नहीं लेगा और कहा भगवान भोले ना अथ ने जहर पी लिया किसने कहा है जहर पी लिया पीना उसको कहते हैं जो उदर में चला जाए और जब गले से उत्रा ही नहीं तो कैसे पी लिया इसे ही कह रहे हैं कुछ विचारा करिए फिर बोली इसलिए हम कहते हैं कि कम बोलना सीखिए लेकिन जितना भी बोले तो अच्छा बोले हैं अब सब संगत का सब्सक्राइब बार वार कह रहे हैं बहन जी नाराज हो जाते हैं और ये शमानी दादा आदा बारे भासकर मिस्रा जी आपके माद्यम से एक पत्मुद्राओं का ये इसने आया है आज इवन इस इसने की कामरा करोंगी मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ कोई भी बात का जवाब नहीं देते हैं लेकिन वार वार आप कह रहे हैं कि आपने ये कह दिया कि ये कलियुक का मैंने बात कही है सलफास लाद दीजिए और स्री राम को वनवास चाहिए मुझे सलफास चाहिए अच्छा बड़े भी या आप विचार करें कि इन्होंने कलियुक की केकई बताई हैं तो क्या कलियुक में सत्रिता युक के राम मिलेंगे अगर तुम बनवास दोगी वहों के जोगा नहीं दे गई लेकिन बात है अपनी है एक बात और आई आपने दूसरे के गीत को तोड़ दिया यह यह सम्मानी दादा हमारे मजलू बाचपाई जी आपके माद्यम सिंक्याउन पत्रमुद्राएं वेठें बहुत धन्नवाद है आसिरवाद की कामना है आर गाया इसे अगया भगवान कनहिया ने जब चावल खाए तो देखें उनकी चावल के साथ दरिद्रता चबागए तो उहां सुदामा जी कह रहे हैं मजा आ गया है अगर हमारी कोई दरिद्रता चबाएगा तो हमको मजा आएगा मैंने जश्ट अफोजट करके दिखाया कि जहां मार ख आएगा हें मैरी कशक के कमर मेरी कमर दुख रही है लेका फिर लिए चड़ी ऐसी लगाई मजा आ गया क्योंकि माता के मंतत्त स्कली है लेकर बात कुछ समझते नहीं आब क्योंकि तो उसको गहराई से सुने गहराई से सोचिये गहराई से अधन करिए एकथ वो तो जादा नहीं चैना में लेकिन की कि मर्यादा भीगार्ट रहें आरे तुमारी कया ओ समीख लोग जानते हैं अगर तुम लोग लोग इन डेखते रहेंगे लेकिन मेरा कहने कहना कुछ और उसको आप समझते नहीं है कि मैंने कीत गायाً बार बार अपना गीत छेड़ दें कि कativa समय जा रहा है बार अपना पुना फिर चेड़ते हो, क्यों आ धा मैं-जली आजनता ने जवाब इसका नाम जवावी कीरतन है तो महत्त जवाब का है वर्ना सवाली कीरतन होती है होड़े मैंने गाया? यह ही लगता ही नहीं वह खुदा अब जाने क्या बात है यह आग में चलता ही नहीं मारना चाहा कई वार पर मरता ही नहीं सुने उसको और फिर समझे फिर बोले उसमें तत्त लगे थे मारना चाहा कई वार पर मरता नहीं आपने कहा दूना अच्छी है दूना अच्छी है गीत को करोण रसमें लिखवाना चाहिए अब जब आपको रस ही पता नहीं यह करोण है कि हास है कि वीर है तो फिर ये आप टोकते के हूँ यह क्यों कि जब आपको स्वेम पता नहीं है तो यह बात मत शेड़िये दादा जी वाल सीथ हुई है ना आपने कहा करोण रसमें अब बताएए वो दुखणा सुरा रहा है खिरा कश्चप अपने गुरु को कि मारना चा कई वार पर मरता नहीं तो वो क्या उच्चा को चकर कह रहे थे कि फुल जड़ी जला के लागा चाहा कई वार रहे थे चोड़ा वटे लेकिन कहना आओ सेर सायरी बाकई आप अच्छी पढ़ते हैं आप ने कहा है कि आप दूसरों का गाना गाती है जब आप में दिया है मेरे कसके कमर तो क्या आपने संभू बहिया को नहीं सुना जब 13 साल से यहां पर कीरतन हो रहा है तो यहां संभू बहिया भी आये होंगी वो गाते हैं जो राष्टिगी दापने पड़ा है जहर भाया हमें कितना अम्रित पीना नहीं आया गरीवी का फटा आचल हमें सीना नहीं आया भले ही फरिस्तों की तरह बातें करें लेकिन आदमी को आदमी बनकर जीना नहीं आया कि बहुत रणा और आकhone को भाड़ आडमी यह ने नोट किया है दादाग्या वाल दिने रिमीचारी गाओ जवा ऐस दें कि भाष्यास को प्याव लूज़ भाष्यातक्तों गीत के भाव को समझे और एग वार ने एग वार सुन्फिर जिवातом संमध्ट Morocco मैंने कहा कलाकार अपनी कोसिस करता है संपूर कोई नहीं है आप कभ कहेंगी कि मैं सीख चुकी हूँ जब वाल सफेद हो जाएंगे अरे बालों का उम्र से क्या लेना देना वाल तो कभी सफेद नहीं होगे डाई लगाते रहेंगे और बालों पर मत जाओ और आप कह रहे हैं जैसे महान विभूती कह रहे हैं कि हम सीख रहे हैं तो हम है का आप सीख चुके हैं बड़ी अच्छी बात है लेकिन मैं नहीं सीख पाई उन्हों मुझे लग रहा किस जीवन में मैं सीख पाऊंगे अब दादा जी आप लोग जैसा कहें गीत का जवाब दिया जाए और शमाने बड़्विया भीयस्री सेलंद कुमार मिस्रा जी आपके माध्यम से एक से पत्रमुद्राएं भीट हैं बहुत बहुत धन्रवाद है ऑज मैं सिसने की कामणा कर रही हूं कि एलता हो, जो इलता है डिलता है। और ये शम्मानिय दादा हमारे नरेश अरवक जिंग छमागेजे सही है, नरेश भहिया आपकी ओर से इंक्यान पत्रमुद्राएं भीट बहुत बहुत धन्वाद है, और ये शम्मानिय बड़े भहिया भहिया स्री कौंसर किशोर बाचपई जी आपके माध्यम से 21 द्राएं भीट हैं बहुत बहुत धन्वाद है बहुत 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 किशोर की आपके माध्यम से 21 पत्रमुद्राएं भीट जी आपके मास्माध्य बहुत बहुत भाद मुट्स से इंक्त। कि अपारोट की ऐफ देज अपारोट को हुआ हम और येवारो बढ़ हुआ है लीजेगा अपनी योर से छोटा सगीत पड़ रही हूँ गाया है फिल्मी दुनिया वालों ने आईए क्योंकि सुवय का वक्त है और कुछ ऐसा सुनने को मिले जो सार्थक हो जाए नाजा जी निवेदा ने आपसे सुनेगा यूपन ने आपकी जुल्फों को देखे कर ये यावाद ने यावाद हैरान हूँ मैं आप की जुल्बों को देख कर इनको घटा कहूँ इनको घटा कहूँ तो घटा को क्या कहूँ हैरान हूँ मैं आप की जुल्बों देख जीत को सुनिये का कि आप हमारे चोटे भाई आपने बहुत अच्छा गीत दिया है मेरा भारत महान बहुत बढ़िया गीत आया है लेकिन देखिए इसी भारत देश महान में होता क्या है दादा जी कहना है कि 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 इसी में होता क्या है कि फिल्मि दुनियावाले कह रहें है रान हो आपकी जुलवों को देखकर दखे दिया वाले रान हो जूल पो देखकर देखिए जब सत बात पर है सब्सक्राइब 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 हैरान हूं मैं आधनिक मानों को देखिकर आप कहते हैं मेरा देश महार लेकिन इस देश में देखिए हैरान हूं मैं आधनिक मानों को देखिकर इनको क्रती कहो इनको क्रती कहो तो भी क्रती योग को क्या कहो हैरान हूं में आदुने के माना ओने के अब देखिये हैरान हुं में आदुने माना ओने कर अभे कर काईसे लिखा है कुछ आज कल के माना ओनोगर कुछ आज कल के मानाओ नहीं दाने वो से कम तो कुछ आज कल के मानाओ नहीं दाने वो से कम तो कुल को करे कलंकरत उठते कलत कदम तो कुल को करे कलंकरत उठते कलत कदम और अब देखिए खुद तो चरीत रहीन है खुद तो चरीत रहीन है परतन परेवरम अपने को नहीं देख रहे हैं, दूसरे को देख रहे हैं तो कुछ आज कल के मानाओ नहीं दाने वो से कम कुल को करे कलंकरत उठते कलत कदम कुल तो खुद तो चरीत रहीन है कि खुद तो चरीत रहीन करे परतन परेवरम अपने को नहीं देख रहे हैं, सामने वाला कैसा है सामने वाला कैसा है, दूसरों के दोस्त देख रहे हैं आज बड़े, आपको कहना इन को पती कहो अब देखिए आज कल के फुरुस है कैसे नाना प्रकार की नूज देखने को मिल रही है लड़कियों द्वारा इतने बुरे-बुरे काम कर आय जा रहे हैं ना ये देख रहे है कि ये मेरी बहन है, ये मेरी पतनी है क्योंकि पती परमेस्वर होता है, लेकिन आज वही पती अपनी पत्नी को कहर मर्द के साथ भे देखा है कि इनको पती कहो तो इनको पती कहूँ तो पती हियों को क्या कहूँ अगर मैं इनको पती कहता हूँ जमानी हमारे पता जी ने लिखा है कि इनको पती कहूँ तो फिर पती हियों को क्या कहूँ अब देखिए ये बात पतियों की हो गई अब देखिए आपने पतियों को देखा है लेकिन इस देश में नारियां भी कैसी है ये भारा देश महान है जब ये देखा तो देखिए रहा नहीं गया तो कुछ आज कल की नारिया तो कुछ आज कल की नारियों की मल गई मती आज कल की नारियों की मर गई तो करता व्यसे भी मुख्य हो गई उल्टी किन की गथी माना जाये तो नारी ही नारी की सत्रू है दुनिया भर के जो तमाम बाते कसेगी वो नारी ही नारी पर कसेगी कि अंदर भारा है पाप फिर भी बनती है सती अपने आपको नहीं देख रहे हैं सामने वाली अवरत कैसी है कि अंदर भारा है पाप फिर भी बनती है सती कि इनको सती कहो कि इनको सती कहो तो फिर सती कियों को क्या कहो तो है तो बज़से ऑल युन सब्सक्राइं आए एक बंद और सुने का जाते हैं क्यूंकि तमाम आसरम मिल रहे हैं आसाराम नारायन स्वामी जब इतना देखा सुना तो मन में से आवाज आए कुछ ढोगियों के ढोग ने दूस्त किया समाज तो कुछ ढोगियों के ढोग ने दूस्त किया समाज बाडी से बरसे अमरत अंधर है नागराज तो बाडी से बरसे अमरत अंधर है नागराज तो एक प्रशन फिर खड़ा होता है योगी कहे या भोगी इन साथ आखो क्या कहा जाए योगी कहे या भोगी मिलता नहीं है राज अब ये योगी है के भोगी है आप संदेन करें कि योगी कहे या भोगी मिलता नहीं है राज तो इनको योगी कहो अगर मैं इनको योगी कहते हूँ तो जो योगी है हमारे योगा नंदाचार जी ऐसे ऐसे गौतम बुद्ध ऐसे ऐसे संदुए है तो इनको योगी कहो तो फिर योगीयों को क्या कहो इनको योगी कहो तो योगीयों को क्या कहो तो हैरान हूँ मैं हादु लिवानाओं को देखिकर हैरान हूँ मैं आदु लिवानाओं को देखिकर हर्ण मार्यों के आदु लिवानाओं को क्या कहो इनको क्रती कहो तो क्रतीयों को क्या कहो तो है रान हूं में आद निके वालों को देखे प्रेश बोल दे सचे दर्वार की कि आई है हमारे शमानी दादा जी के और से कोसिस कर रहे हूं अपनी और से एक गीत हमारे दादा जी ने इशारा किया है प्रयास कर रहे हूं अपनी और से तूटा फूटा बन जाए याई कि क्योंकि कुछ गीत ऐसे होते हैं सदा बहार कभी पुराने नहीं होते हैं कि पीघी ओूटायां है, कि लुटाओ only रहे रहार करे टारी झाला कंवाने प्रुटारानुग और रहार है कि रहु यह गाया फिल्मी दुनिया वालों ने कि मैं तुलसी तेरे आंगेन की कि मैं तुलसी तेरे आंगेन की कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं तेरे आंगेन की कि मैं तुलसी तेरे आंगेन की कि मैं तुलसी तेरे आंगेन की कि मैं तुलसी तेरे आंगेन की होता क्या है मैं तुलसी तेरे आंगन की कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं तेरे साजन की मैं तुलसी तेरे आंगन की मैं तुलसी तेरे आंगन की अब देखिये मान लीजिये किसी लड़की का विवाय हो गया है माता पिता ने उसको बड़े लाड प्यार से पाला है बिलकुल छोटा देखा है पुर्जन परिजन ने भी देखा है देखिये कभी जब छोटी है तो विनावस्तरों के घूमती है जब वहीं लड़की विवाय के समय सोलह संगार किये अपने माता पिता के साथ ने आती है पुर्जन परिजन के सामने आती है तो देखिये कोई भी कितना भी पत्थर दिल क्यों ना हो उस लड़की को देखकर रोनी लगता है उसके आंसु आजाते हैं और यह आंसु दुख के नहीं है यह सुख के भी है क्योंकि उसके सामने होता क्या है एक बात आ जाती है कि आज से मेरी बेटी पराई हो गए जहां पराई की बात आई तो देखिए पिता और माता पुर्जन परिजन सब लोग भाव भी ओर हो जाते हैं जब मा को देखा कि वही मा मुझे बड़े प्रेम से खिलाती बिलाती दी मैंने पहले भी स्रिंकार किया है लेकिन उन्होंने मुझक्रा दिया अरे देखो तो इस पगली को कितना स्रिंकार कर देख और आज जब मैं दुलहन के रूम में हूँ मा बनकर मा को सम्झाने लगी कि मा मा कि मैं गुडिया तेरे आंगन की मैं गुडिया तेरे आंगन की तो सामने वह बात आती है मैं गुडिया तेरे आंगन की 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 कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं कोई नहीं महित तेरे गुली ज़ने। तो कोई नहीं मैं, कोई नहीं मैं, कोई नहीं मैं, तेरे गुलसन की, तो मैं गुडियां तेरे आधन की मा फूट कर रोने लगी, मा के हासू पहुचे, कहा मा मत रो, क्यों, क्यों नहीं रो, तो कहने लगी बेटी, अधन की 16 संगार बेटी, खड़ी है, मा को संगार है अए मैया, तू क्यों रोती है आए माईया तू क्यों रोती है ये बेटी पराया धन होती है ये बेटी पराया धन होती है धनवान की हो या निर्धन की कि धनवान की हो या निर्धन की तो मैं गुडिया आते आगन की मैं गुडिया आते आते में गुडिया और शमानी दादा जी हमारे पैचे लाल कश्चत जी आपके मात्यम सिंक्यान पत्रमत्रा भी थे इस विदाईवत गीत पर आये सुने अब देखिए वो लड़की बढ़ने लगी विदाई का वक्त ही पूरजन परिजन उनकहा ज्यादा समय ना हो बढ़ने लगी देखा उसका बच्चा छमा किज़ेंगा उसके सामने खड़ा हो गया रोने लगा अब जो रोने लगा भाई को रोता देख बहन भी रोने लगी जो बहन रोने लगी तो देखिए भाई ने उधर किया कि भाई के हाथ नहीं पहुच रहें बहन के गाल तक उसने वेठा लिया बहन के आंसु कहुचे बहन ने अपने धीरच को समालते हुए कहा बेटा कुछ चाहिए क्यों कि मैं जा रही हूं अगर कुछ चाहिए तो बताओ तो देखिए ओल भाईया कहने लगा मुझे कुछ नही चाहिए चाहिए तो क्या मांग करती बहन से तो बहन कहने लगी अगर कुछ चाहिए तो बोलो तो बहना बोली सुन मेरे भाईया बहना बोली सुन मेरे भाईया मैं त्रोपती हूं तो तू है कना बोली सुन मेरे भाईया कना बुद भाईया मैं त्रोपती हूं तो तू है कना ही आप जब उस लड़की नहीं तू नहीं लेकिन आज तु नहीं रोएगा क्यों एक कसम दे दे कसम हे रक्षा वंधन की मैं गुडिया तेरे आंगन की तो कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं तेरे गुलसन की तो भाई ने कह दिया कि जा वहना जा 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 वहना अपने वीरन के या पढ़ना जा पीरन के या पहन बढ़ने लगी भाई ने बचन ले दिया या थि भाई ने हाथ पकड़ लिया कहा कुछ और चाहिए तो भाई कहने लगा बस मुझे एक वद्मन और चाहिए मैंने तुम्हें आजात दिया मेरी बहन जाओ पुस हाल रहो अब देखे वो बच्चा छोटा है लेकिन उसने कह दिया मुझे पहन तुने इतना दिया है और जितना तुने मुझे दिया है पारमात्मा तुझे दिल खोल कर देगा अब देखे छोटे भाई की पुकार सुनेगा तुनिया ना दे जो भी उतना तेरे पास एक अमूल निदी है मुझे उसकी जरूरत है मुझे पता है मैं दुनियादारी से किस कोई मुझे नहीं दे सकता तुनिया मुझे को दे नहीं उतना तो भेजे दियो राखी का देहना कब रितु आए जब सावन की रितु आए जब सावन की जा बहना जा जा बहना तु अपने बीरन की कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं कोई नहीं मैं तेरे कुल सहन की तु मैं गुडिया तेरे आंगल की कोई नहीं मैं गुडिया तेरे आंगल की कोई नहीं मैं गुडिया तेरे आंगल की हारो आए बहुत ही चोटास अपने योर से क्योंकि जब भी कोई वन्दन गीत से प्रारम होता है भारत माता के चणों में जब गीत समरपित हो जाता है तो पूर विराम हो जाता है आपके इस आरती वन्दन में वी कोई विग्न ना आए कि जीती हो तुम्हें देखके कि जीती हो तुम्हें देखके मरती हूँ तुम्हें पे तो साजन मेरे तुम हो जहां दुनिया है वही तो तिन रात दू आमा के मेरा मंदेर वास्ते दिन रात दू आमाने मेरा मन तेरे वास्ते यो अपनी उम्मीदों का कोई भूले नमर जाए क्या बात है तो अखियों के जरों फेसे मैंने देखा जो साबरे मन में तुम ही मुस्काए बडी दूर नजर आए सुनेगा के बड़ दूर नजर आए मन में तुम ही मुस्काए जैसे ही भारत की सीमा पर एक जवान सहीद हो गया भारत सरकार ने उन घरों में सहयोग रासी को भेजा गया अधिकारी लेकर आए देखिए जब मा को देनी लगे वह रासी कहा मा भारत सरकार द्वारा यह सहयोग रासी है जब रासी को मा ने नहीं देखा मा दोड़कर अपने घर के अंदर चली गई अधिकारी भी चुपके चुपके से पीछे पहुच गई और देखा तो मा ने देखा अपने लाल का बड़ा सा फोटो लगा है कुर्वान हुआ भारत पे तू लाल हमारा है तो जनमो जनम बनू मा तेरी ये लाल दो लारा अधिके वो फोटो से बात ही करने लगी और परमारमा से मगाने लगी कि अगर मेरी खिसमत में मा बनना है तो तू ही मेरा लाल बने कुर्वान हुआ भारत पे तू लाल हमारा है तो जनमो जनम बनू मा तरी तू लाल दो लारा और कहाँ अपने दिल से गम का हरता भटा देंगे अपने दिल से गम का हरता घटा देंगे तो एक लाल क्या भारत पे हम हम सोणा लुटा देंगे मा ने जबात दे दिया करारा के एक लाल तो क्या हरत पे हम सोणा लुटा देंगे पिता से भी कहा पिता ने जवाद दे दिया बहन से भी कहा पहन ने जवाद दे दिया आएगा अंतिन तुक्रा सुनेगा अधिकारियों ने देखा किसी ने उस रासी को सुईकार नहीं किया वो जब सुईकार नहीं किया तो देके वुस सहीद की पतनी खड़ी हैं और वो 16 स्रिंगार विये हैं अधिकारी पहुचे, कहा बेटा, आप तब पती सहीद हो चुगा है, तुम विद्वा हो चुकी हो, ये स्रिंगार त्याग दो, और ये रासी जो भारस सरकार ने भेजी है, इसे स्विकार करें, जब इतनी बात सुनी तो देखे, उस वीर बधु ने कहा क्या, कहा अगर देना कहा है, तो मैं जो मांग रही हूं, वही देखे, बहुता हुचा बढ़ा कि आसू पहादी खेलाओं नहीं, मैं हुई अभागन हुचा जब अमर हुए प्रिये मेरे मेरे, तो मैं अब भी सुहागन हुचा अगर अमर सहीद है, तुम अब वीद्वा कैसे हो गए उचाए कि आसू पहादी खेलाओं नहीं, मैं हुई अभागन हुचा जब अमर हुए साजन मेरे, मैं अब भी सुहागन और कहा, अगर चाहती हूँ तो क्या चाहती हूँ सरहत पे जाने का, मैं भी आओ सरचाहू तो साजन के सर के वदल मैं दुसमन के सर चाहू प्रिये तम की तरह हम अपने सर को कटा दे तो एक लाल क्या भारत पे हम तो लाल लुटा दे एक लाल क्या भारत पे हम साला लुटा दे प्रेम से बोल दे भारत माता की बहुत बहुत धन्वाद है अब जैसा कि आदेस हो तू है जग दंबे काली मादूर के खपरवाली तेरे ही कुड़े गाए भारती अबे तू है जग दंबे काली मातूर के खपरवाली तेरे ही कुड़े गाए भारती अबे तू है जग दंबे काली मातूर के खपरवाली तेरे ही कुड़े गाए भारती ओ बैया हम सब उतारे तेरी आरती तेरे भक्त जनों पर माता फीर परी है बारी मा फीर परी है बारी दान उदर पर तूट परो और करके सिंग सवारी सोसो सिंदों से खपरवाली अश्के भुटाओ वाली तूपियों के तूपितों से परी आरती हो मैया हम सब उतारे तेरी आरती तूपित जनों पर करके काली जैबुर के खपरवाली तेरे ही गूड़े गाए भारती हो मैया हम सब उतारे तेरी आरती नहीं मांगते धन और दोलत ना चांदी ना सोना नहीं मांगते धन और दोलत ना चांदी ना सोना अम तो चाहे मातर मन में एक छोटा सा बोला सब की विगिड़ी बनाने वाली लाज बचाने वाली सत्यों के सत्यों सावारती ओ बैया हम सब उतारे तेरी आरती मां बेटे का है इस जग में बड़ा ही निर्मल ना बातर बड़ा ही निर्मल ना ओ बैया बड़ा ही निर्मल ना मा बेटे का है इस जग में बड़ा ही निर्मल ना ओ फूट का बूत सुने है पर ना पाता सुने को माता सब मेरे का बड़ा बरसाने वाली अमृत चशनाने वाली सत्यों के सस्ते को सावारी ओ मैयां, हम सब उतारे तेरी आरती हम बेद तुए चक्तम बेकाली, जै दुरगे खप्रवाली तेरे ही गुरगावे, हारती हम बेद तुए चक्तम बेकाली, मा दुरे खप्रवाली तेरे ही गोड़े गाए भारती ओ बाईया हम सब उतारे तेरी आरती प्रेम से बोलने तुर्णा मयां की पल साथे दर्बार की ओ आपके दर्बार में चेक बाईया हम से हम संथो यहाँ के दर्बार में चेकरणी ।